हेलो दोस्तों वेलकम यह मैं संगीता गुपता रेकी ग्रांड मास्टर और लॉफ अट्राक्शन एंड मनी मंत्रा एंड लव एंड रलेशनशिप एक्सपर्ट विछले पच्छे साल से ज्यादा और्मोस्ट सरी यह नौ मैंने अपनी डर्नी शुरू करें थी नाइटी वन मे पिश्रू कर दिया था तो स्वागत है नई लोगों का आप सब का और इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत अच्छी जानकरी लाने वाली हूं आपका सबसे अच्छा होट टॉपिक लाव एंड रिलेशनशिप्स क्योंकि लाव एंड रिलेशनशिप्स में बहुत ज्य हमारे रिलेशनशिप्स में खटास आ गई है तो कैसे उन रिलेशनशिप्स को हम वापस ला सकें उन लोगों को मना सकें तो आज की समय में लोग सबसे जादा रिलेशनशिप्स से परिशान है और यह बहुत दुख की बात भी है कि जैसा जैसे हमारे समाज में पैसा आता ज जहां प्रेम की कमी हो रही है, प्यार की कमी हो रही है, ट्रस्ट की कमी हो रही है, तो यह एक चिंता जनक बात है पूरे समाज के लिए, कि हम अपने समाज में क्या दे रहे हैं, एक दूसरे को ट्रस्ट नहीं कर पा रहे हैं, दूसरे की गल्तियों को माफ नहीं कर आगे बहुत बहुत जरूरी है कि हम ट्रॉस्ट करें रिलेशनशिप को अच्छा करें क्योंकि अगर आपने एक रिलेशनशिप छोड़ दिया फिर दूसरे का भी कोई भरोसा नहीं होता तो जो है एक ही रिलेशनशिप को हम किस तरह से प्रेम पूरवक चलाएं यह बहुत जरूरी यह उसके लिए committed रहें उसके लिए faithful रहें तो दोस्तों मैंने सोचा है कि बहुत लोग परेशान है रिलेशनशिप को लेके तो मैं कुछ queries लेकर आ रही हूं एक तो मेरे से पूछा जा रहा है कि माबब को कैसे मनाए हमारा love affair चल गया हम शादी करना चाहते हैं पर माबब न महर लगाएं यह ज़रूरी है क्योंकि माबब हिंदुस्तानी माबब बच्चों को बच्चा ही समझते हैं माबब अगर 80-90 साल के हैं और बच्चा साथ साल का हो गया उनका बच्चा कहेंगे उसको साथ साल के बेटा बेटी को भी वो बच्चा ही कहते हैं और उसको ना समझ क्यों नहीं होते हैं मेरा प्रेशन यह है कि मापाप को मनाने से पहले आप अपने आपको क्यों नहीं जांचते हो आप क्यों नहीं कमिटेड होते हो कि जो भी हम करेंगे हम सही कर रहे हैं आपको क्यों ठपा चाहिए मापापका बड़े नहीं हुए हो क्या क्योंकि समय बदलत के दूसरे धर्म के व्यक्ति से आप एप्रूफ करोगे तो हम आगे बढ़ें तो उसी समय पूछ लो जातो पर अक्सर आप ऐसे नहीं करते तब तो आप डरते हो अगर आप डरते हो तो अपने डर पर काम करना चाहिए जो लोग माता पिता से डरते हैं क्या डर है आपको क्यो आप माबाब की हर्टी से अप्रूफ करते हो तो ये आपको तालमेल अपने लिए कमिटेड स्वयम ही होना पड़ेगा अपने लिए स्वयम ही लेना पड़ेगा कि मैंने जो है इस व्यक्ति से शादी करनी है क्योंकि मैंने बहुत सारे लोग जो एक साउथ और नॉर्थ इं नहीं करेंगे और उसी कमिट्मेंट की माबब मान जाते हैं कि माबब और ज्यादा वो है क्योंकि अपना जो समाज है इस समय विकास के मोर पे हैं तो कुछ लोग और के लेंग और इस तरह की चीज़े कर देते हैं तो आप अपनी परिस्तितियों को देखिए कि किस तरह का माबब का बैग्राउंड है माबब नहीं मानेंगे तो कुछ लोग छोड़ भी देते हैं तो आपको आए आपके को खुदी सर्टाना है आप उनको हीलिंग दे सकते हो माबब को मनाने का सबसे अच्छा तरीक है आप उनको हीलिंग दो और अपने लिए यह जान लो कि हमने कि इसी से शादी करना है नहीं तो हमने करेंगे तो यह चीजे काम कर सकती हैं बाकी और कोई तरीगा नहीं है हमारा समाज बदल रहा है बच्छों को भी बदलना पड़ेगा माबब को बदलना पड़ेगा और लड़कों लड़्कियों को अपने लिए कमिट्मेंट करना पिखल जाते हैं अकसर तो ये तो एक तरीका है और दोस्तों मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि मैं जो हूँ बहुत लोग चाहते हैं कि मैं उनकी healing करूँ तो आप relationships की healing खुद करोगे तो अच्छी results आते हैं इसके लिए मैं launch करने वाली हूँ love and relationship का एक course बना रही हूँ तो आपका relationship बहुत अच्छा होगा तो आप इसके बारे में गौर करिये और मुझे नीचे comment box में बताइए कि आप इस course को buy करेंगे तो मैं जल्दी इसको launch करूँ रही thank you bye bye love you all see you all and wish you all a very very happy new year thank you